डियर स्टूडेंट्स, आज हम शुरू करने जा रहे हैं life cycle of Marchantia. Life cycle of Marchantia अगर हम देखें तो आप देखेंगे कि लाइफ साइकिल में ऑल्टरनेशन ऑफ टू जनरेशन्स जो है वो देखी जा सकती है। जो दो जनरेशन्स हैं यहाँ पर वो हैं एक हैप्लॉइड जनरेशन जिसको कि हम गैमेटोफिटिक फ़ेज़ के नाम से जानते हैं, और दूसरी होती है डिप्लॉइड जनरेशन जो कि डिप्लोफेज़ या स्पोरोफिटिक फ़ेज़ के नाम से हम उसे जान सकते हैं। और ऑल्टरनेशन का मतलब होता है कि एक बार गैमेटोफिटिक फ़ेज़ जब आती है तो वो उसके बाद जैसे ही गैमेटोफिटिक स्टेज कंप्लीट होती है स्पोरोफिटिक फ़ेज़ आ जाती है और फिर वापस से गैमेटोफिटिक फ़ेज़ आ जाती है और फिर वापस से स्पोरोफिटिक। तो ये जो चक्र है इसमें ये दो फेजेज़ हैं और इन दो फेजेज़ में से अगर डोमिनेंट फ़ेज़ की बात की जाए तो वो है गैमेटोफिटिक फ़ेज़, जिसमें कि सेक्स ऑर्गन्स फॉर्म होते हैं और सेक्स ऑर्गन्स जो हैं वो यहाँ पर male sex organ, female sex organ जो फॉर्म होते हैं उनमें गैमीट्स फॉर्म होते हैं और गैमीट्स के फ्यूजन से जाइगॉट फॉर्म होता है और जाइगॉट जब बनता है तो आप देखेंगे जाइगॉट से स्पोरोफाइट फॉर्म होता है। स्पोरोफाइट जो है वो यहाँ पर फुट सीटा कैप्सूल में विभाजित होता है और स्पोरोफाइट में जो कैप्सूल है उसमें स्पोर्स फॉर्म होते हैं और स्पोर्स जो हैं वो जर्मिनेट करके वापस से गैमेटोफाइट बना देते हैं। लेकिन अगर आप मॉर्फोलॉजी देखोगे गैमेटोफाइट और स्पोरोफाइट प्लांट की तो दोनों मॉर्फोलॉजिकली डिस्टिंक्ट होते हैं, मतलब दोनों ही बिल्कुल अलग होते हैं देखने में। तो अब हम देखते हैं चित्र के माध्यम से कि किस प्रकार से ये लाइफ साइकिल कंप्लीट होती है। तो शुरू करते हैं थैलस से। ये एक मार्केंशिया का थैलस है और मार्केंशिया का थैलस जो है उसमें आप देख सकते हो कि एंथ्रीडियोफोर ये बना हुआ है, आर्किगोनियो, ये एंथ्रीडियोफोर और आर्किगोनियोफोर दो आप कहना चाहिए कि मेल और फीमेल प्लांट यहाँ पर अलग होते हैं। तो मेल प्लांट जो होता है वो आप देख रहे हैं, ये जो बी चित्र है मेल प्लांट है। ये मेल प्लांट के अंदर आर्किगोनियोफोर, ये जो स्टॉक्ड स्ट्रक्चर है ये आर्किगोनियोफोर कहलाता है, एंथ्रीडियोफोर कहलाता है सॉरी। और एंथ्रीडियोफोर पे ये एक डिस्क है या इस डिस्क में बहुत सारी लोब्स होती हैं ये कहना चाहिए, और हर एक लोब के अंदर एंथ्रीडियाज फॉर्म होते हैं। उसी प्रकार से जो फीमेल थैलस है उसके ऊपर आर्किगोनियोफोर लगा हुआ होता है, ये एक स्टॉक्ड स्ट्रक्चर है जिसपे कि एक लोब्ड डिस्क पाई जाती है। हर एक डिस्क के हर एक लोब के ऊपर आर्किगोनियाज फॉर्म होती हैं जो कि फीमेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर होती हैं। तो ये तो है थैलस जो कि गैमेटोफाइट है, और ये गैमेटोफाइट जो है जब इसमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होना होता है तो इस प्रकार से एंथ्रीडियोफोर और आर्कीगोनियोफोर फॉर्म हो जाते हैं, डिस्क शेप्ड स्ट्रक्चर फॉर्म हो जाता है और उनके ऊपर सेक्सुअल ऑर्गन्स भी फॉर्म हो जाते हैं। गैमेटोफाइट की अगर बात करते हैं तो आप देख रहे हो बॉडी थैलॉइड है और थैलस जो है ग्रीन कलर का होता है, लोब्ड स्ट्रक्चर होता है, डाइकोटोमस ब्रांचिंग इसमें आपको देखने को मिलती है। डोर्सल सरफेस की बात करते हो तो मिडरिब वगैरह आपको दिखाई दे सकती है इस पर। वेंट्रल सरफेस की अगर हम बात करते हैं तो वेंट्रल सरफेस में हमें स्केल्स और राइजॉइड्स यहाँ पर देखने को मिलते हैं। और at the time of sexual reproduction antheridiophore और आर्कीगोनियोफोर फॉर्म होता है। एंथ्रीडियोफोर के ऊपर एंथ्री एंथ्रीडिया फॉर्म होता है, आर्कीगोनियोफोर पे आर्कीगोनियाज फॉर्म होते हैं। तो आप यहाँ देख रहे हैं एक एंथ्रीडियम का स्ट्रक्चर है जो कि एक ग्लोबो स्ट्रक्चर है जिसमें मल्टीसेलुलर स्टॉक आपको दिखता है यहाँ पर। और जो एंथ्रीडिया है इसमें अंदर की तरफ जो ये सेल्स दिख रहे हैं ये एंड्रोसाइट मदर सेल्स कहलाते हैं और ये बाहर इसके एक स्टेराइल जैकेट वॉल प्रेजेंट होती है। बेसिकली ये जो एंथ्रीडिया है ये चैम्बर में होती है जिसमें कि एंथ्रीडियल चैम्बर एक बना हुआ होता है। उस एंथ्रीडियल चैम्बर में हर एक चैम्बर में आपको एक एंथ्रीडिया दिखाई देता है। एंड्रोसाइट मदर सेल जो है उसके अंदर डायगोनल डिवीजन होता है और हर एक एंड्रोसाइट मदर सेल में दो सेल बनते हैं और ये जो सेल है ये मेटामॉर्फोसिस करके और फाइनली क्या बना देता है, एंथ्रोजॉइड बना देता है जो कि बायफ्लैजिलेटेड स्ट्रक्चर होता है। दूसरी तरफ में जो आर्कीगोनियोफोर है जिसपे कि जो कि ये डिस्क शेप जो स्ट्रक्चर है इनकी लोब्स में आर्कीगोनिया फॉर्म होता है और जैसा आप यहाँ स्ट्रक्चर में देख सकते हैं कि दो भागों में हम इसे विभाजित कर सकते हैं। ये इसका नेक पोर्शन है और ये इसका वेंटर पोर्शन होता है। नेक पोर्शन जो होता है उसमें बाहर की तरफ में जो सेल्स होते हैं ये नेक सेल्स कहलाते हैं, अंदर की तरफ में जो सेल्स हैं ये नेक कैनाल सेल्स कहलाते हैं, ऊपर की तरफ में जो सेल्स होते हैं वो कवर सेल कहलाते हैं और जो नीचे वेंटर पोर्शन है उसमें आप देख सकते हैं एक एग सेल होता है और एक वेंटर कैनाल सेल होता है और बाहर की तरफ में वॉल होती है वेंटर की। तो इस तरीके से फ्लास्क शेप्ड स्ट्रक्चर होता है आर्कीगोनिया का। जैसे ही एंथ्रोजॉइड फॉर्म हो जाता है, आर्कीगोनिया में एग सेल फॉर्म हो जाता है, वाटर एसेंशियल होता है फर्टिलाइजेशन के टाइम पे, तो फर्टिलाइजेशन के टाइम पे वाटर के होने से एंथ्रोजॉइड्स जो हैं वो स्विम करके आर्कीगोनिया तक आते हैं और आर्कीगोनिया में आप देख सकते हैं इसमें जैसे ये जो अंदर वाले सेल्स हैं नेक कैनाल सेल्स और वेंटर कैनाल सेल, ये डिसइंटीग्रेट हो जाते हैं, ख़त्म हो जाते हैं और इसकी जगह एक मास म्यूसिलेजिनस मास बन जाता है जिसमें कि कुछ केमिकल्स होते हैं या कीमोटैक्टिक होता है वो, और वो एक तरीके से अट्रैक्ट करता है एंथ्रोजॉइड्स को। एंथ्रोजॉइड्स जब अट्रैक्ट होते हैं तो एक पर्टिकुलर एंथ्रोजॉइड ही एग के साथ फ्यूज़ हो सकता है और एग के साथ फ्यूजन करने के बाद जाइगोट का फॉर्मेशन हो जाता है। तो आप यहाँ देखें तो।
यहाँ पर जो थैलस था वो हेप्लॉइड था, जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स थे वो भी हेप्लॉइड थे, जो गैमीट्स फॉर्म हुए एगसेल या एंथ्रोजॉइड वो भी हेप्लॉइड थे, लेकिन जैसे ही फर्टिलाइजेशन हुआ डिप्लॉइड स्ट्रक्चर आ जाता है। तो ये एक तरीके से इनिशिएशन ऑफ स्पोरोफिटिक फेज़ हम मान सकते हैं, या गैमेटोफिटिक फेज़ यहाँ पर ख़त्म हो गई, यह भी बोला जा सकता है। जाइगॉट जो है वो एक तरीके से आर्किगोनिया के अंदर ही होता है, क्योंकि यहीं पे फ्यूजन हुआ, यहीं पे आर्किगोनिया में ही फॉर्म होता है जाइगॉट। और जाइगॉट में जो फर्दर डिवीजन होता है वो आप देख सकते हैं यहाँ पर टू सेल स्टेज यहाँ पर आती है, फिर क्वाड्रेंट स्टेज बनती है, ऑक्टेंट स्टेज बनती है, फिर उसके बाद आप देखें तो एक बाहर एम्फीथीशियम बनता है, अंदर एंडोथीशियम सेल्स बनते हैं, और फाइनली मैच्योरिटी पे आके और जो स्पोरोफाइट होता है वो इस तरीके का स्ट्रक्चर बना देता है जिसको कि तीन भागों में आप विभाजित कर सकते हो। फुट जो कि थैलस में लगा हुआ होता है, यहाँ पे थैलस होता है पूरा, जो गैमेटोफिटिक थैलस है ये वाला, इसी थैलस में ये एक तरीके से इन्वर्टेड पोजीशन पे लटका हुआ स्पोरोफाइट आपको देखने को मिलता है। तो फुट, सीटा और कैप्सूल में स्पोरोफाइट विभाजित होता है। और स्पोरोफाइट में दो प्रकार के सेल्स होते हैं कि इलोंगेटेड सेल्स आप देख रहे हैं, ये इलेटर्स कहलाते हैं, और ये जो राउंड स्ट्रक्चर है, गोल आपको जो सेल्स दिखाई दे रहे हैं, ये एक तरीके से आपके स्पोर्स होते हैं। तो स्पोर्स और इलेटर्स दो प्रकार के आपको सेल दिख रहे हैं। इलेटर्स का काम होता है यहाँ पर स्पोर के डिस्पर्सल में ये हेल्प करते हैं और हाइग्रोस्कोपिक नेचर के होते हैं, मतलब वाटर को एब्जॉर्ब कर सकते हैं। तो जैसे ही ये वाटर एब्जॉर्ब करते हैं, जो कैप्सूल की वॉल है उस पर प्रेशर पड़ता है, कैप्सूल की वॉल फट जाती है और उसके फटने से स्पोर बाहर निकल जाते हैं। स्पोर जब बाहर निकलता है, स्पोर बना कैसे ये भी मैं आपको थोड़ा सा बता दूं कि ये जो अंदर सेल्स हैं, पहले ये स्पोर मदर सेल्स होते हैं। स्पोर मदर सेल क्योंकि जाइगॉट डिप्लॉयड है, स्पोर मदर सेल भी डिप्लॉयड होगा और इसमें फिर मियोसिस होता है। मियोसिस होने से एक जो स्पोर मदर सेल है वह चार हेप्लॉइड स्पोर्स बनाता है, जिसको कि हम कहते हैं स्पोर टेट्राड। टेट्राड मतलब चार स्पोर ये फॉर्म करता है और हर एक जो स्पोर है वो जर्मिनेट कर सकता है। जब जैसे ही डिस्पर्स आउट होता है, बाहर निकलता है, उसमें जर्मिनेशन का प्रोसेस स्टार्ट हो सकता है। और जर्मिनेशन के प्रोसेस में सबसे पहले ट्रांसवर्स डिवीजन होके दो सेल बनते हैं। एक सेल जो है वो राइजॉइडल सेल जो कि एक क्लोरोफिलस होता है, आप ये देख रहे हैं वाइट कलर का, ये बनता है और ऊपर की तरफ में क्लोरोफिलस लार्जर सेल बनता है जो कि फर्दर डिवाइड करके पूरा थैलस बनाता है और नीचे वाला जो सेल है वो राइजॉइडल सेल जो है राइजॉइड्स बनाता है। तो इस प्रकार से ये प्रोटोनिमल स्टेज एक फॉर्म होती है जिसमें कि आठ से दस सेल होते हैं, प्लेट लाइक स्ट्रक्चर एक फॉर्म हो जाता है और नीचे की तरफ में राइजॉइड बन जाता है। इस प्रोटोनीमा से फिर फर्दर डेवलपमेंट होके और थैलस जनरेट हो जाता है। तो कुछ सेल्स, कुछ प्रोटोनीमाज मेल थैलस बनाते हैं, कुछ प्रोटोनीमाज फीमेल थैलस बना देते हैं। तो इस प्रकार से ये पूरा जीवन चक्र आप एक्सप्लेन कर सकते हैं, फ़ोटोज़ या डायग्राम्स के माध्यम से आप इसको समझा सकते हैं। अगर आप डायग्राम नहीं बना सकते हैं तो आप इस तरीके से ग्राफिक रिप्रेजेंटेशन भी कर सकते हैं जिसमें कि आप लिख के भी साइकिल को समझा सकते हैं। जैसे अगर हम यहाँ से देखना चाहें तो आप देख रहे हैं ये फीमेल प्लांट है, मेल प्लांट है ये Marchantia का। तो ये मेल और फीमेल प्लांट एक तो यहाँ पर दे रखा है आपको फ्रेगमेंटेशन, गैमा, एडवेंटिशियस ब्रांचेस, इनके द्वारा एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन से थैलस फॉर्म हो सकता है। और इसी प्रकार से आपका मेल और फीमेल प्लांट में <laughs> सेक्स ऑर्गन्स फॉर्म होंगे। तो जैसे मेल प्लांट है उसमें एंथ्रीडिया फॉर्म होगा एंथ्रीडियोफोर पे, फीमेल प्लांट जो है उसमें आर्किगोनियोफोर पे आर्किगोनियास फॉर्म होंगी। और ये जब फॉर्म हो जाते हैं तो इनमें गैमीट फॉर्म होते हैं, तो एंथ्रीडिया जो है उसमें एंथ्रोजॉइड फॉर्म होंगे और आर्किगोनिया जो है उसके अंदर एग सेल फॉर्म हो जाएगा। जब एग सेल और आर्किगोनिया फॉर्म हो जाता है तो फर्टिलाइजेशन होगा, फर्टिलाइजेशन से जाइगॉट फॉर्म होगा। और जैसा आप जानते हैं कि फर्टिलाइजेशन के बाद जो सेल बनेगा वो डिप्लॉइड होगा और डिप्लॉइड सेल जो है वो आपको आगे जाके स्पोरोफाइट देगा। तो यहाँ पर एक तरीके से गैमेटोफिटिक फेज़ ख़त्म हो जाती है और स्पोरोफिटिक फेज़ यहाँ पर स्टार्ट हो जाती है। ये जो स्पोरोफिटिक फेज़ है या ऊस्पोर है या जाइगॉट है, इसमें फर्दर डिवीजन होगा, डिवीजन होके और स्पोरोफाइट फॉर्म होगा। और जैसा कि मैंने आपको पहले पिछले वीडियो में भी बताया था और इस वाले वीडियो में भी हमने जो डायग्राम्स के माध्यम से देखा था, स्पोरोफाइट को हम तीन भागों में विभाजित कर सकते हैं, फुट, सीटा और कैप्सूल। तो जो कैप्सूल फॉर्म होता है उसमें स्पोर मदर सेल्स फॉर्म होती हैं। स्पोर मदर सेल क्योंकि जाइगोट डिप्लॉइड है तो स्पोर मदर सेल भी डिप्लॉइड होती हैं, लेकिन ये डिप्लॉइड जो सेल्स हैं इनमें मियोसिस होने के कारण जो स्पोर बनेगा वह हैप्लॉइड बनेगा और इस स्पोर का जब जर्मिनेशन होगा तो जो थैलस बनेगा वह भी हैप्लॉइड ही बनेगा। तो इस तरीके से ये जीवन चक्र चलता रहता है, जिसमें कि एक बार आपको हैप्लॉइड स्ट्रक्चर जो कि गैमेटोफिटिक फेज़ है वो दिखाई देती है, दूसरी तरफ में आपको डिप्लॉइड स्ट्रक्चर जो कि स्पोरोफिटिक फेज़ है वो दिखाई देता है। तो ऑल्टरनेशन ऑफ जनरेशन यहाँ पर आप देख सकते हैं। और अगर लाइफ साइकिल के टाइप की बात करते हैं तो वो एक तरीके से हेट्रोमॉर्फिक कहलाएगी, क्योंकि मॉर्फोलॉजिकली गैमेटोफाइट और स्पोरोफाइट देखने में समान नहीं होते, मॉर्फोलॉजिकली डिफरेंट होते हैं। या फिर डिप्लोहैप्लॉन्टिक भी बोल सकते हैं, क्योंकि लाइफ साइकिल में एक बार डिप्लॉइड फेज़ और एक बार हैप्लॉइड फेज़ बनती है।
और आशा करती हूँ ये आपको समझ में आ गया होगा। बुक से भी पढ़िए, नहीं समझ में आता कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकते हैं। Thank you so much.